हेलो जी, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और स्वागत करती हूँ आप सभी लोगों का अपने S.k vlogger में। तो बहुत दिन बाद हम लोग मिल रहे हैं क्योंकि अब बहुत दिन के बाद मैं ये मतलब वीडियो अपलोड करूँगी, उसके लिए सॉरी। क्या है, Mumbai मतलब वहाँ पे थी तो थोड़ा नहीं हो पा रहा था कंटिन्यू, इसलिए क्योंकि वाईफाई जो है वो दुकान पे था, पहले भी वीडियो में मैं बता चुकी हूँ। और घर से मुझे बार बार दुकान जाना पड़ता था मतलब अपलोड करने के लिए। तो की मतलब दो चार ही दिन की थी वीडियो अपलोड, तो उसके लिए सॉरी। और अब मैं आ गई हूँ अपने घर, मतलब ससुराल आ गई हूँ। तो अपने घर मीन्स वो भी अपना घर, ये भी अपना घर। कहते हैं ना लड़कियों का कोई अपना घर नहीं है, और मानो तो दो दो घर होते हैं। तो जो माने तो मैं दो दो घर मानती हूँ। ये क्यों मानूँ कि मेरा कोई घर नहीं है, तो मैं दो दो मानती हूँ कि वो भी मेरा घर, ये भी मेरा घर। तो ये देखिए, ये थोड़ा सा जो भाई का गार्डन है, थोड़ा सा वो दे दी हूँ मैं टूर आप लोगों को, क्योंकि मैं सोचती हूँ Mumbai रहूँ तो इसी से मैं शुरुआत करूँ सुबह का, बड़ा ही अच्छा होता है। और आप लोगों को भी शुरुआत अपने वीडियो से इसी से कराऊँ। और ये नया जो है पौधा आया है, मेरा भाई लेके आया है, तो वही मैं थोड़ा सा शेयर कर रही थी आप लोगों से। वो ज़्यादा वेजिटेबल का कुछ ऐसा नहीं लगाते हैं, उनको ग्रीनरी अच्छी लगती है। वो बस जो यूनिक पौधे होते हैं या जिनकी पत्तियाँ अलग, जैसे देखिए ये डबल शेडेड जो हैं ये पत्ते हैं दोनों के, तो जो तीन पौधे लाए हैं वो तीनों पौधों का जो पत्ता है अलग-अलग कलर का है। एक ही पौधे, एक ही पत्ते में दो कलर का है, मीन्स शेडेड है। तो आप लोग देखिए कितना अलग है, प्रकृति कितना अलग-अलग नायाब तोहफे दी हैं हम लोगों के लिए। तो ये वही तीन पौधे हैं, देखिए तीनों दिखा दी हूँ मैं, वो जो भाई नया लेके आए हैं तो वही मैं शेयर कर रही थी। और ये देखिए भाई है, मेरी बेटी और बेटा सब खेल रहे हैं ये बिल्लू से। ये एकदम इस घर की जान है, ये ना दिखे तो सब लोग परेशान होते हैं। तो ये मस्ती चल रहा था थोड़ा सा, तो मुझे अच्छा लगा ये मोमेंट, तो मैं सोची थोड़ा कैप्चर कर लूँ और आप लोग के साथ भी शेयर करूँ। देखिए कितना प्यारा है ये, बहुत ही क्यूट मेंबर है ये। और ये मेरे बेटी के साथ बहुत ज़्यादा रहता है क्योंकि वो उसको गोद में ही रख के और बस सहलाती रहती है। वो दिन भर उसी के पास रहता है, इवन रात में भी बस उसको सोते समय ही उसके तरफ भेजते हैं हम लोग। और मैं कहीं जाने वाली हूँ तो बस मैं निकल पड़ी हूँ अपने एरिया से। और इस एरिया का नाम है मस्जिद बंदर। हाँ, मस्जिद बंदर नाम है। Mumbai में जो लोग हैं वो जानते होंगे। मस्जिद बंदर एक रेलवे स्टेशन भी है, जैसे लोकल ट्रेन वगैरह मिलता है वहाँ से।
तो ये हम लोग उसी एरिया से अभी निकल रहे थे। आ, मैं अपने बड़े पापा के यहाँ जा रही हूँ। मेरे बड़े पापा एजेड हो गए हैं, पापा से बहुत बड़े हैं, सब भाई बहनों में मेरे पापा तीन भाई और दो बहन हैं, तो वो सेकंड नंबर पे हैं बड़े पापा। पहले बुआ मेरी थी, उसके बाद मेरे ये बड़े पापा हैं। तो मतलब अभी तो कोई है नहीं, सब लोग एक्सपायर हो चुके बस एक मेरी छोटी बुआ और बड़े पापा यही हैं। तो बहुत दिन हो गया था मिली नहीं थी, क्योंकि वो लोग कल्याण में रहते हैं। कल्याण एक जगह है यहाँ पे, आप लोग जो Mumbai से होंगे वो जानते होंगे, जो नहीं है मैं बता दूँ कि कल्याण जो है मतलब Mumbai स्टार्टिंग का पहला स्टेशन होता है। Mumbai कहते हैं कि कल्याण से ही शुरुआत होती है Mumbai की, तो वो ही है। तो यहाँ से हम जो रहते हैं वो रहते हैं हम लोग Mumbai मुंबा देवी, जो कि टेंपल मैं दिखाती ही रहती हूँ आप लोगों को। और यहाँ से हम लोग को कल्याण जाना है बाय रोड। तो मैं आप लोगों को बाय रोड की जितनी है वो मैं शेयर करूँगी ट्रिप जो है, क्योंकि आप लोग भी देखें कि Mumbai जो लोग रहते हैं वो भी देखें, उनको शायद पहचान में आएगा एरिया, हो सके वो इसी किसी एरिया में रहते हों, और जो नहीं रहते हैं उनको मैं थोड़ा सा टूर करा दूँ बाय रोड। तो ये देखिए, ये मस्जिद बंदर का है एरिया। यहाँ पे आ, सुनती हूँ कि होलसेल के मतलब होलसेलर ज़्यादा रहते हैं, जैसे कि मसाले हो गए, चावल, दाल, ये सब चीज़ आपको होलसेल में बहुत किफ़ायती दाम में मिलता है। इसके लिए ये फेमस है जो मस्जिद बंदर है। और बाकी तो क्या है, Mumbai है, यहाँ पे तो कोई गली नुक्कड़, कोई एक एरिया आपको, एक जगह आपको एक इंच का खाली जगह नहीं मिलेगा। लोग अपना मतलब रोज़गार अपना है, सब जगह देखिए, एक भी जगह आपको जगह खाली नहीं मिलेगी, ये लगा हुआ रहता है। और अभी ये सुबह का टाइम है, मीन्स ग्यारह बजे, तो यहाँ के लिए सुबह ही है। तो जो ये स्टॉल हैं ये लगे नहीं थे, अभी लोग खोल रहे थे, स्टार्टिंग कर रहे थे, क्योंकि यहाँ पे सुबह भी देर में होता है और रात में देर, रात भी देर ही में होता है, क्योंकि सुबह यहाँ पे बारह बजे से पहले, एक बजे से पहले आपको मार्केट में चाहे कि कुछ मिल जाए तो मीन्स कपड़े वगैरह, जूते चप्पल, ये थोड़ा देर में ही खुलता है मार्केट, और रात में नौ बजे, साढ़े नौ बजे तक बंद होता है। तो लोग अपने घरों को जाते हैं जो बाहर गांव रहते हैं, तो बारह बजे से एक बजे से पहले तो यहाँ रात नहीं होता है लोगों को सोने के लिए। और सुबह दिन भी अगर मैं कहूँ तो बहुत जल्दी भी लोग उठते होंगे तो आठ बजे से पहले कोई नहीं उठता होगा, ऐसा होता है यहाँ का जो रूटीन होता है लगभग। और ये देखिए इधर हम लोग आ गए हैं आगे, तो ये जो ग्रीनरी है कहीं कहीं दिख रहा था तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था, और मैं जहाँ सोच रही थी थोड़ा रिकॉर्ड करूँ तो वो जगह <laughs> निकल जा रही थी और आगे वाला मैं रिकॉर्ड कर रही थी। तो मुझे बड़ी हंसी आ रही थी कि मतलब मैं जो करना चाह रही हूँ रिकॉर्ड वो तो हो नहीं रहा है, जो नहीं करना चाह रही हूँ पूरे बहुत अच्छे से कैप्चर हो रहा है। तो ये मैं मतलब क्या कहूँ, मैं जब भी वॉइस ओवर करने बैठती हूँ ये पता नहीं कहाँ से मैसेज जो है ना फन मार के आ जाता है। तो वही मैं कह रही थी कि देखिए ये जो है, अब तो बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बन रही हैं और ये जो रोड के साइड, दोनों साइड जो ये ब्रिज पे हम लोग चल रहे हैं तो ये दोनों साइड देखिए जो पेड़ के हैं तने वो लटके हुए थे और बहुत ही सुंदर लग रहा था ये नज़ारा। तो मैं सोची थोड़ा कैप्चर कर लूँ और यहाँ का रोड बहुत ही सुंदर है, बहुत अच्छा है ये हाईवे जो होता है कि मतलब आपको परेशानी नहीं होगा। लेकिन मेरी भाभी और उनके बच्चे <laughs> दोनों को बहुत ही, तीनों को उल्टियाँ होती है। तो बस इस वजह से इस थोड़ी ट्रिप में थोड़ी सी प्रॉब्लम आई मतलब बहुत थोड़ी सी, लेकिन आ, ऐसे तो हम लोगों ने ये ट्रिप को बहुत ही इंजॉय किया। क्योंकि हम लोग कहीं गए नहीं, गर्मी ज़्यादा थी तो ये गाड़ी करके ही हम लोग गए थे। आ, लेकिन क्या ना एसी बंद करने को बोल रहे थे बच्चे भी और भाभी भी, और एसी बंद करने पे बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही थी। तो इसीलिए एसी ऑन करके जब चल रहे थे तो उन लोग को उल्टियाँ हो रही थी, तो यही थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ। और देखिए कहते हैं ना गगन छूती हुई इमारतें, तो ऐसी इमारतें Mumbai में आप लोगों को दिख जाएगी बहुत ही आसानी से। ये देखिए कितनी बड़े बड़े टावरें हैं जो बनी हुई हैं, बहुत ही सुंदर ये लग रहा था मुझे। मैं सोची थोड़ा आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। और मेरा और भी ब्लॉग आने वाला है जो Mumbai से ही रिलेटेड है। अभी तो मैं यहाँ पे आई हूँ तो थोड़ा सा मुझे सेटल होने के लिए भी टाइम चाहिए। और जानते ही हैं कि घर में बंद करके किचन वगैरह चले जाओ तो इतनी धूल मिट्टी कचड़े बहुत ज़्यादा गंदगी हो जाती है। तो इसीलिए मैं थोड़ा सा अपने यहाँ का जो है ब्लॉग थोड़ा सा वो लेट जाएगा, क्योंकि पहले मैं तो सेटल हो जाऊँ उसके बाद तो मैं ब्लॉगिंग करूँगी यहाँ से। लेकिन अभी बहुत सारा जो है वो रिकॉर्डिंग मतलब मैं वहाँ का जो रखी हूँ क्लिप, तो मैं कोशिश करूँगी। और ये जो वीडियो है ये दो पार्ट में जाएगा, क्योंकि एक ही पार्ट में तो बहुत लंबा हो जाएगा, फिर आ, मतलब कोई इंटरेस्टेड नहीं रहेगा देखने के लिए, तो वो मुझे अच्छा भी नहीं लगेगा। और मेरे वीडियोज बहुत ही कम, अब तो व्यूज भी आ रहे हैं। पहले कहते थे व्यूज अच्छे हैं, व्यूज अच्छे हैं, लेकिन अब तो वो भी नज़र लग गया शायद मेरा ही, व्यूज भी बहुत ही कम आ रहे हैं। तो कोशिश करिए आप लोग कि मेरे व्यूज आए। और हाँ, आप लोग को अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, सब्सक्राइब ज़रूर करिए और मेरे वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें, और बेल आइकन को दबाएँ ताकि नोटिफिकेशन आप लोग तक पहुँच जाए। और ये बहुत सुंदर था इस ट्रिप में जो ये आया था, इसको टनल जो है ये बड़ा ही सुंदर टनल था ये, तो ये मुझे बड़ा अच्छा लगा कि। और एक देखिए जो लास्ट में आता है ना कि अंधेरे से एकदम उजाला, देखिए हल्की हल्की रोशनी आती है, जैसे लगता है कि सूर्योदय हो रहा है, लेकिन बड़ा ही सुंदर ये था दृश्य। तो मैं सोची आप लोग के साथ भी शेयर करूँ कि हम लोग अंधेरे से जो ये गाड़ी निकलती है ना उजाले की तरफ, कि क्या बताऊँ, बड़ा ही अच्छा लगता है। और ये देखिए अच्छा लग रहा था। और जब भी फैमिली साथ में होती है ना तो बड़ा अच्छा लगता है, कोई भी ट्रिप हो, चाहे आप एक घंटे का ही क्यों ना करें, दो घंटे का ही। और ये देखिए मेरा जो भतीजा है, ये हीरो है एकदम, और ये मेरी भतीजी अभी देखे आप लोग पहले वाले मतलब पीछे वीडियो में कि वो मेरी भतीजी थी। और ये जो टैक्सी वाले भैया थे, ये मेरे भाई के फ्रेंड हैं मतलब दोस्ती है अच्छी खासी। तो ये भी हम लोग के साथ लगे हुए थे। ऐसा कोई नहीं लग रहा था कि हम लोग किसी अनजान के साथ जा रहे हैं या कोई अनजान ड्राइवर है तो हम लोग उनकी गाड़ी में बैठ गए हैं। तो पूरे रास्ते बहुत ही मज़ाक मस्ती चल रहा था और अच्छा भी लग रहा था। और थोड़ा सा आप लोग अपना इंटरेस्ट बनाइए मेरे वीडियो में और मेरा वीडियो को पूरा देखिए। क्या ना, अगर आप लोग इंटरेस्ट नहीं लेंगे तो फिर मुझे भी इंटरेस्ट नहीं आएगा काम करने में। और मैं चाहती हूँ आप लोग के साथ हमेशा जुड़ी रहूँ और अपने वीडियो को आप लोग के साथ ऐसे ही मैं शेयर करती रहूँ। क्योंकि क्या है ना कि अगर आप लोग नहीं इंटरेस्ट ले लेंगे तो मैं फिर क्या किससे बात करूँ, किसको सुनाऊँ, किसको दिखाऊँ कोई भी अपना ब्लॉगिंग तो इसीलिए आप लोग भी सपोर्ट और ये मेरे बेटे की फरमाइश थी, मैंने इस गाड़ी का जो है वो वीडियो कैप्चर किया है।
बस।
पता नहीं कौन सी गाड़ी थी, मुझे तो इतनी गाड़ी की नॉलेज नहीं है। मेरे बेटे को पूरी पता है, वो पूरे रास्ते भर मुझे सिर्फ गाड़ियाँ दिखा रहा था, ये देखो टेम्पू, ये देखो ये ये वो फलाना ढिमकाना, दुनिया भर की गाड़ियाँ सब ये कौन है, वो मुझे बता रहा था और मुझे कुछ भी नहीं इसके बारे में आइडिया था।
हो गया।
तो बस मैं देख रही थी और मुझसे ज़बरदस्ती वो कैप्चर करवा रहा था, ये भी इसका रिकॉर्ड करो, उसका करो। अब मुझे <laughs> समझ ही नहीं आ रहा था कि मैं अपनी ब्लॉगिंग करूँ या उसके लिए मैं रिकॉर्ड करूँ ये सब। और ये थोड़ा सा आ गया था पहाड़ी एरिया, जंगल वाला पहाड़ी टाइप का एरिया था। देखने में तो बहुत ही खूबसूरत था ये। देखिए जो है ये जो पहाड़ है, जैसे लग रहा था कि हमारे साथ ही चल रहे हैं, <laughs> ये ख़त्म ही नहीं हो रहा था पहाड़ जो है। मुझे बड़ा ही अच्छा लग रहा था ये। और ये देखने में आपको छोटा लग रहा है, जो सामने से काफ़ी ये बड़े थे, जो क्योंकि मेरे भाई बता रहे थे कि अगर बारिश के सीज़न में यही आए रहते, मतलब बरसात होती तो यहाँ से झरने आते, बहुत सुंदर दिखता वो वो नज़ारा तो और ही कुछ होता। लेकिन हम लोग गए थे तो बारिश तो हुई नहीं थी, तो बस ऐसे ही जो दिखा उसी को मैंने कैप्चर कर लिया, क्योंकि आप लोग के साथ मुझे शेयर करना था। और ये हमारे साथ जो चल रहा है ये पानी का शायद पाइप है। और ये देखिए कितने बड़े बड़े जो हैं ये पहाड़ है, बहुत ही सुंदर लग रहा था। और ये जैसे लग रहा था कुछ देर के लिए हम लोग हिल स्टेशन पे आ गए हैं। और ये देखिए दोनों साइड जंगल है, बीच में ये रास्ता था, बहुत सुंदर ये था। ये तो मुझे बड़ा ही अच्छा लगा, एकदम हिल स्टेशन वाली फीलिंग आ रही थी कि हम लोग कहीं चले गए हैं हिल स्टेशन पे, ऐसा लग रहा था। और क्या होता है ना कि अपने परिवार के साथ जब आप ट्रिप पे निकल जाते हैं ना, फिर वो कब रास्ता बीत जाता है ना पता ही नहीं चलता है। तो बस ऐसा ही कुछ हुआ था। ये रास्ता तो दो तीन घंटा हमको लग गया था बाय रोड जाने में। अगर आप लोकल ट्रेन से जाएंगे तो एक घंटे में आप पहुंच जाएंगे कल्याण, एक या सवा घंटे में। लेकिन हम लोग बाय रोड गए थे तो थोड़ा टाइम ज़्यादा लग रहा था। यहाँ पे तो लोकल ट्रेन कहते हैं ना लाइफ लाइन है, लोकल ट्रेन यहाँ पे दो दो मिनट पे आपको मिल जाएगा हर एक जगह के लिए। लेकिन और वो जल्दी पहुँचा भी देता है। मगर हम लोग नहीं गए छोटे छोटे बच्चे थे और फिर भीड़ भी हो जाती है लोकल ट्रेन में तो यही कोई वजह था कुछ कि हम लोग ट्रेन से नहीं गए हैं। हम लोग अपनी गाड़ी से ही जाना पसंद किए हैं, क्योंकि बच्चे थे कहीं कुछ कहीं कुछ, उनको खाने पीने को भी चाहिए था। और ये मेरे बड़े बाबू जी हैं जिनसे मैं मिलने आई हूँ और ये आ गए हम लोग। ये ढेर सारा नाश्ता भाभी लेके आई थी मेरी, मेरे भैया हैं भाभी, और ये भाभी को बहू को लड़की हुई है तो ये प्यारी सी बेबी है, क्यूट सी, तो ये उसका भी थोड़ा सा क्लिप ले ली। एकदम डॉल लग रही थी मेरी भाभी की बेटी, तो बोल रही थी कि डॉल है, तो वही है। और इसके आगे का जो ब्लॉग है ये कल मैं उसको डालूँगी। तो अभी तो यहीं तक का था मेरा वीडियो, और आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। देखिए कितनी प्यारी सी है, और हो सके तो पूरा वीडियो देखिएगा, कितनी बार कह चुकी हूँ। और ये एक डॉल मिल गई थी हम लोगों को खिलौने की तरह, बहुत ही प्यारी सी थी, क्यूट सी बेबी। तो बस जी यहीं तक का था मेरा वीडियो, और मिलते हैं कल के अगले वीडियो में। इसके आगे वाला पार्ट जो है वो कल वाले में मैं डालूँगी, ये आधा है, आधा कल आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसके आगे का भी अच्छा है, इंटरेस्टिंग है, तो वो ज़रूर देखिएगा। और बस यहीं तक का था मेरा वीडियो। चलिए मिलते हैं अगले वाले वीडियो में।